synthesis का हिंदी अर्थ है समन्वय या संश्लेषण। इसका अर्थ होता है एक से अधिक वाक्यों का संयोजन अथवा वाक्यों को जोड़ना या मिलाना। अर्थात synthesis व्याकरण की वह प्रणाली है जिसमें कई सिंपल सेंटेंसेस को मिलाकर एक नया सिंपल, कंपाउंड अथवा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाया जाता है। इस संदर्भ में यह भी ध्यान रखना होता है कि जो नया वाक्य बनाया जाए उसका अर्थ वही रहे जो synthesis के पूर्व था। अर्थात वाक्यों के संयोजन या जुड़ाव से वाक्य का रूप परिवर्तित होता है, किंतु उसका अर्थ परिवर्तित नहीं होना चाहिए। इसे हम उदाहरण से समझ सकते हैं, जैसे he saw a lion, he fled away. ये दो साधारण वाक्य हैं जिनका अर्थ है उसने एक शेर देखा, वह भाग गया। इन दोनों वाक्यों को मिलाने पर संयुक्त वाक्य इस प्रकार होगा, शेर देखते ही वह भाग गया, अर्थात seeing a lion he fled away. इसी प्रकार दूसरा वाक्य लेते हैं, he jumped up he ran away, अर्थात वह कूदा, वह दौड़ गया। इसका synthesis करें तो वह कूदा और दौड़ गया, jumping up he ran away. अब यह वाक्य आपके synthesis नियमानुसार बना है जिसमें दो वाक्यों का मिश्रण है। परंतु आपने ध्यान दिया होगा कि इन दोनों वाक्यों को मिलाने से जो नया वाक्य बना उसके अर्थ में और उन दोनों वाक्यों के अर्थ में अंतर नहीं आया। इस अध्याय में हम सभी को इसी बात की सावधानी रखनी होगी। अब आइए इसका विस्तृत अध्ययन करते हैं। synthesis में वाक्य मुख्यतः तीन रूपों में हो सकते हैं जो निम्न हैं। नंबर वन, सिंपल सेंटेंस अर्थात साधारण वाक्य। दो या दो से अधिक साधारण वाक्यों को मिलाकर पुनः एक नया साधारण वाक्य बनाते हैं। नंबर टू, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस अर्थात मिश्रित वाक्य। कई सिंपल सेंटेंस अर्थात साधारण वाक्यों को मिलाकर एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस अर्थात मिश्रित वाक्य बनता है। नंबर थ्री, कंपाउंड सेंटेंस अर्थात संयुक्त वाक्य। कई सिंपल सेंटेंस अर्थात साधारण वाक्यों को मिलाकर एक कंपाउंड सेंटेंस अर्थात संयुक्त वाक्य बनाते हैं। नंबर वन, सिंपल सेंटेंस। सर्वप्रथम हम कई सिंपल सेंटेंसेस को मिलाकर एक नया सिंपल सेंटेंस बनाना सीखेंगे।
जैसा कि हम पहले ही जान चुके हैं, सिंपल सेंटेंस में एक ही क्लॉज होता है। क्लॉज का तात्पर्य है कर्ता एवं क्रिया से युक्त एक उपवाक्य, अर्थात इसमें कोई भी सब ऑर्डिनेट क्लॉज अर्थात सहायक उपवाक्य नहीं जुड़ा होता है। कई सिंपल सेंटेंसेस को मिलाकर नया सिंपल सेंटेंस बनाने के लिए निम्नलिखित विधियों का प्रयोग किया जाता है। नंबर वन, पार्टिसिपल यानी verb प्लस आईएनजी का प्रयोग करके। नंबर टू, इन्फिनेटिव यानी टू प्लस verb का प्रयोग करके। नंबर थ्री, नाउन या फ्रेज इन ऑपोजिशन का प्रयोग करके। नंबर फोर, नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट का प्रयोग करके। नंबर फाइव, नाउन जीर्ण यानी verb प्लस आईएनजी के साथ प्रीपोजिशन का प्रयोग करके। नंबर सिक्स, एडवर्ब या एडवर्बियल फ्रेज का प्रयोग करके। नंबर वन, पार्टिसिपल के प्रयोग से। ध्यान दें, पार्टिसिपल एक प्रकार से एडजेक्टिव अर्थात विशेषण है जो किसी verb अर्थात क्रिया के रूप में होती है और किसी नाउन अर्थात संज्ञा के गुण, पहचान आदि को प्रकट करती है। इसलिए पार्टिसिपल को वर्बल एडजेक्टिव अर्थात क्रियार्थक विशेषण के नाम से भी जानते हैं। पार्टिसिपल तीन प्रकार के होते हैं। पहला प्रेजेंट पार्टिसिपल, दूसरा पास्ट पार्टिसिपल और तीसरा परफेक्ट पार्टिसिपल। अब ध्यान दें, जब इन पार्टिसिपल्स की सहायता से कई साधारण वाक्यों को मिलाकर एक साधारण वाक्य में बदलते हैं तो कुछ शर्तों को ध्यान में रखना होता है जो इस प्रकार हैं। नंबर वन, जितने भी साधारण वाक्य संयुक्त करने के लिए आए उन सभी वाक्यों का कर्ता किसी एक ही नाउन अर्थात व्यक्ति से संबंधित होना चाहिए। नंबर टू, प्रयुक्त किया जाने वाला पार्टिसिपल सदैव उसी नाउन के आसपास हो जिसकी वह विशेषता प्रकट कर रहा है। आइए अब इनके प्रयोग को अलग-अलग रूपों में सीखते हैं। नंबर वन, प्रेजेंट पार्टिसिपल। याद रहे कि पार्टिसिपल verb का एक रूप होता है जो किसी नाउन के गुण अथवा पहचान को प्रकट करता है। प्रेजेंट पार्टिसिपल किसी क्रिया के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़कर बनाया जाता है। यह ऐसे वाक्यों को जोड़ने में प्रयोग किया जाता है जिनमें एक के बाद एक कार्य निरंतर जारी रहते हैं। इसे उदाहरणों से समझते हैं। Hari went to school, he began to play cricket match. यहां दोनों वाक्यों को यदि ध्यान से देखें तो हरि सबसे पहले स्कूल गया और तब खेलना शुरू किया।
अतः स्कूल जाने का कार्य सबसे पहले हुआ। इस वाक्य के verb को जोड़कर फ़र्स्ट फॉर्म में बदलने और उसमें आईएनजी जोड़कर उन्हें पार्टिसिपल में बदलेंगे। Going to school Hari began to play cricket match अर्थात स्कूल जाते ही हरी खेलने लगा। ध्यान दें कि जब इस पार्टिसिपल का हिंदी अर्थ निकालेंगे तो उसके अंत में हुए ही या हुए या ही शब्द जोड़ देंगे। पुनः उदाहरण सुने। Sita reads many books she passed her examination इन दोनों वाक्यों को इस पार्टिसिपल की सहायता से जोड़ेंगे। Reading many books Sita passed her examination अर्थात अनेक पुस्तकों को पढ़ते हुए सीता ने अपनी परीक्षा पास की। अगला उदाहरण सुने। He met a man he was writing a letter यहां ध्यान दें कि पहले वाक्य का कर्ता ही है, जो एक आदमी से मिला और वह आदमी पत्र लिख रहा था। अतः आदमी के पहचान का रूप है पत्र लिखना। अब वाक्य सुने। He met a man writing a letter अर्थात वह एक व्यक्ति से मिला जो पत्र लिख रहा था। यह अवश्य ध्यान रखें कि पार्टिसिपल को एडजेक्टिव के साथ ही लिखना है और उसी नाउन के साथ रखा जाएगा जिसकी वह विशेषता प्रकट कर रहा है। अगला उदाहरण सुने। Ramu saw a dog. Dog was barking. यहां वाक्यों को ध्यान दें और जानें कि किसे पार्टिसिपल के रूप में बदलें, अर्थात रामू ने किसे देखा? उत्तर है, एक कुत्ता। पुनः अब वह कुत्ता क्या कर रहा था? उत्तर है, भौंक रहा था। अर्थात रामू ने भौंकते हुए कुत्ते को देखा। अब पार्टिसिपल के साथ वाक्य बनेगा। Ramu saw a barking dog. अब आइए अगला पार्टिसिपल सीखते हैं। नंबर टू, पास्ट पार्टिसिपल। इस पार्टिसिपल की स्थिति हमेशा भूतकाल की है, अर्थात भूत में घटित घटनाएँ ही जब किसी नाउन की पहचान बने, तब वह पास्ट पार्टिसिपल होता है। यह पार्टिसिपल किसी verb की थर्ड फॉर्म के रूप में होती है। इसके भी हिंदी के अर्थ में हुआ या हुई शब्द जोड़ते हैं, जैसे Ravi lost his purse, he found it today. इन वाक्यों को ध्यान दें। रवि ने पहले अपना पर्स खो दिया और उसी पर्स को वह आज पा गया। स्पष्ट है कि पर्स का खोना और पुनः उस पर्स को प्राप्त करना, इन दोनों ही स्थितियों में खोना शब्द उस पर्स की पहचान अर्थात एडजेक्टिव बनेगा। अब इनके संयुक्त वाक्य को सुने। Ravi found his lost purse today, अर्थात रवि ने आज अपना खोया हुआ पर्स प्राप्त कर लिया। अब इसी तरह अगला उदाहरण सुने। Divya saw a man, he was dead.
अर्थात दिव्या ने कैसे व्यक्ति को देखा? उत्तर है मृत। तो मृत शब्द व्यक्ति का एडजेक्टिव अर्थात विशेषण होगा। अतः वाक्य बनेगा, Divya saw a dead man. अर्थात दिव्या ने एक मृत व्यक्ति को देखा। आपने ध्यान दिया होगा कि इनमें पार्टिसिपल के रूप में आए हुए शब्द भूतकालिक घटना की पहचान देते हैं। अब अगला उदाहरण सुने। My friend brought a chair, it was broken. इन वाक्यों पर ध्यान दें। मेरा मित्र कैसी कुर्सी लाया? उत्तर मिला, टूटी हुई। अतः टूटी हुई शब्द कुर्सी की पहचान बना। अब संयुक्त वाक्य होगा, my friend brought a broken chair, अर्थात मेरा मित्र टूटी हुई कुर्सी लाया। अब सुने अगले पार्टिसिपल के बारे में। नंबर थ्री, परफेक्ट पार्टिसिपल। इस पार्टिसिपल का प्रयोग ऐसे वाक्यों के लिए किया जाता है जिसमें एक कार्य पूर्णतः समाप्त हो और पुनः नया कार्य आरंभ हो। जो कार्य पहले पूर्ण होता है उसी कार्य को परफेक्ट पार्टिसिपल में बदलते हैं। इसके लिए हैविंग के बाद मुख्य क्रिया को थर्ड फॉर्म में लिखा जाता है। अब उदाहरण देखें। The farmer ploughed his field, he returned his home. ध्यान दें कि पहले वाक्य में किसान ने खेत जोतने का कार्य किया, तब वह अपने घर वापस गया। जब इस पार्टिसिपल का हिंदी अर्थ निकालते हैं तो उस क्रिया के साथ करके शब्द जोड़ते हैं। इनका संयुक्त वाक्य होगा, Having ploughed his field, the farmer returned his home. अर्थात किसान खेत जोत करके अपने घर लौटा। इसी प्रकार अन्य उदाहरण सुने। Ravi wrote a letter, he dropped it into mail box. अर्थात रवि ने पहले पत्र लिखा, तब उसे पत्र पेटिका अर्थात मेल बॉक्स में छोड़ा। इसका संयुक्त वाक्य होगा, Having written a letter, Ravi dropped it into mail box. अर्थात एक पत्र लिख करके रवि ने उसे पत्र पेटिका अर्थात मेल बॉक्स में डाल दिया। ध्यान दें कि यदि वह वाक्य जिसमें कार्य का पूर्ण होना बताया गया है कि क्रिया पैसिव फॉर्म में हो, तो वाक्य को परफेक्ट पार्टिसिपल में बदलने के लिए हैविंग के साथ बीइंग जोड़कर मुख्य क्रिया को थर्ड फॉर्म में लिखेंगे। जैसे उदाहरण सुने, A letter was written by Ravi, he dropped it into mail box. यहां ध्यान दें, पहले वाक्य A letter was written by Ravi में verb was written passive verb के रूप में है जो पहले घटित हुई है। अतः इन्हें परफेक्ट पार्टिसिपल में बदलेंगे तो हैविंग बीन लगाकर रिटन लिखा जाएगा।
अब इसका संयुक्त वाक्य बनेगा। A letter have been written Ravi dropped it into mail box अर्थात एक पत्र लिख करके रवि ने उसे पत्र पेटिका में डाल दिया। अगला उदाहरण सुने। He passed his examination he became a doctor अर्थात उसने परीक्षा पास की और डॉक्टर बना। इसका संयुक्त वाक्य होगा। Having passed his examination he became a doctor अर्थात वह अपनी परीक्षा पास करके एक डॉक्टर बन गया। नंबर टू इन्फिनेटिव verb के प्रयोग से। अब हम लोग कई साधारण वाक्यों को इन्फिनेटिव verb की सहायता से पुनः एक साधारण वाक्य में बदलना सीखेंगे। जब verb की फ़र्स्ट फॉर्म के पहले टू लग जाता है तो इसे इन्फिनेटिव कहते हैं। अर्थात इन्फिनेटिव का अर्थ है टू प्लस verb की फ़र्स्ट फॉर्म। इन्फिनेटिव के प्रयोग से वाक्यों को जोड़कर सिंपल सेंटेंस तब बनाते हैं जब दिए हुए वाक्यों में एक वाक्य दूसरे पर निर्भर होता है तो दोनों वाक्यों में कारण या परिणाम का संबंध पता लगता है। जैसे, Seema went to market she wanted to buy clothes अर्थात सीमा बाज़ार गई, वह कपड़ा खरीदना चाहती थी। इसमें प्रथम वाक्य में किए गए कार्य, अर्थात बाज़ार जाने का कारण दूसरे वाक्य में बताया गया है। अतः इन वाक्यों को इन्फिनेटिव की सहायता से जोड़ा जा सकता है। इन्फिनेटिव का प्रयोग कर नया सिंपल सेंटेंस बनाने के दो तरीके हैं। हम इनका क्रम से अध्ययन करेंगे। पहला तरीका है कि जो कार्य उद्देश्य को प्रकट करे, उस verb के पहले टू लगाकर वाक्यों को जोड़ देंगे। जैसे, Mohan went to Delhi he wanted to meet his uncle अर्थात मोहन दिल्ली गया, वह अपने अंकल से मिलना चाहता था। इसमें अंकल से मिलना मोहन के दिल्ली जाने का कारण है। अतः verb मीट के पहले टू लगा देंगे तथा पहले वाक्य के अंत में लिख देंगे। अतः नया सेंटेंस होगा, Mohan went to Delhi to meet his uncle. अर्थात मोहन अपने अंकल से मिलने के लिए दिल्ली गया। अब हम कुछ उदाहरणों की सहायता से इसे समझेंगे। He went to Delhi he wanted to study दोनों वाक्यों को ध्यान से देखें तो स्पष्ट है कि उसके अर्थात subject ही का दिल्ली जाने का उद्देश्य अध्ययन करना है। इसका मुख्य क्लॉज अर्थात उपवाक्य ही वेंट टू दिल्ली होगा। अब अंतिम वाक्य में दिए गए उद्देश्य को लेकर मुख्य वाक्य में जोड़ देंगे। He went to Delhi to study अर्थात वह अध्ययन करने दिल्ली गया। यह ध्यान रखना है कि दोनों वाक्यों को इन्फिनेटिव के द्वारा जोड़ा गया है। अगला उदाहरण सुने।
I have some duties I must perform them. पहले वाक्य में कर्तव्य की बात की गई है और दूसरे वाक्य में उन्हीं को पूरा करने की। अतः जिसे पूरा करना है, उसके साथ परफॉर्म क्रिया को इंफिनिटिव के साथ जोड़ देते हैं। अतः संयुक्त वाक्य बनेगा I have some duties to perform. यहाँ ध्यान दें कि इस संयुक्त वाक्य में देम को नहीं रखा गया है, क्योंकि देम ड्यूटीज़ नाउन को व्यक्त करने हेतु प्रयोग किया गया है, जो संयुक्त वाक्य में पहले से ही मौजूद है। अगला उदाहरण देखें। We must finish the exercise. There are still three sentences. यहाँ इन दोनों वाक्यों को ध्यान दें तो प्रथम वाक्य में एक्सरसाइज को पूरा करने की बात की गई है, जबकि दूसरे वाक्य में उसी एक्सरसाइज के तीन वाक्य छूटे हुए होने की, अर्थात जो छूटे हुए वाक्य हैं, उन्हीं वाक्यों को पूरा करने की बात कही जा रही है। अतः संयुक्त वाक्य बनेगा we have still three sentences to finish this exercise, अर्थात पूरा करने के लिए इस अभ्यास के और तीन वाक्य हम सभी के पास हैं। अब हम इन्फिनिटिव द्वारा सेंटेंसेस को जोड़ने का दूसरा तरीका जानेंगे। जब दिए गए दो वाक्यों में से किसी एक कार्य को करने में असमर्थता का कारण बताया गया हो, तो हमें इन्फिनिटिव के प्रयोग करने के साथ कुछ और चीजों को ध्यान में रखना चाहिए। ऐसी स्थिति में दिए गए दो साधारण वाक्यों में एक वाक्य में वेरी का प्रयोग बहुत के अर्थ में होता है, अगले सेंटेंस में नॉट या नकारात्मक शब्द भी लगा रहता है। तब वेरी को हटाकर उसके स्थान पर टी डबल ओ टू लगा देते हैं तथा फिर टी ओ टू लगाकर अगला वाक्य जोड़ देते हैं। यहाँ ध्यान रखना है कि टी डबल ओ टू का शाब्दिक अर्थ है जरूरत से ज्यादा, अर्थात ये नकारात्मक भाव वाला शब्द है। अतः वह सेंटेंस जिसमें वेरी या सो लगा है में इनकी जगह टी डबल ओ टू लगाते समय अगले सेंटेंस में लगे नेगेटिव वर्ड की जरूरत नहीं रहती है। जैसे he is very poor, he can not buy a scooter, अर्थात वह बहुत गरीब है, वह स्कूटर नहीं खरीद सकता। इन वाक्यों में वेरी की जगह टी डबल ओ टू लगा देंगे तथा नॉट की जरूरत समाप्त हो जाती है। अतः वाक्य होगा he is too poor to buy a scooter. यहां ध्यान रखना होगा कि दूसरे सेंटेंस की क्रिया के पहले टी ओ टू लगाते हैं। अब उदाहरण सुने। He is very fat, he can not run. जैसा कि हम पहले ही समझ चुके हैं, इस प्रकार के विरोधी शब्द में वेरी या सो को टी डबल ओ टू में बदल देते हैं। जब उनका दूसरा वाक्य नेगेटिव रहता है तो उस नेगेटिव वर्ड के बाद की क्रिया को इन्फिनिटिव के रूप में बदलकर उसे एडजेक्टिव के बाद रख देंगे। अब सुने।
He is very fat में वेरी को टी डबल ओ टू में बदलेंगे और ही can not run में क्रिया रन को इन्फिनिटिव में बदलकर वाक्य में इस प्रकार संयुक्त करेंगे। He is too fat to run अर्थात वह इतना मोटा है कि दौड़ नहीं सकता। इसी प्रकार का अगला उदाहरण सुने। That man is so weak he can not walk अब इसे पूर्ववत नियम अनुसार बदलकर संयुक्त करेंगे। वाक्य होगा that man is too weak to walk number three noun और फ्रेज इन ऑपोजिशन की सहायता से। ऑपोजिशन का अर्थ होता है साइड बाय साइड अर्थात साथ साथ कभी कभी दिए गए दो वाक्यों में से एक वाक्य में प्रयुक्त नाउन के साथ उसके ही बारे में बताने वाला फ्रेज दिया होता है, जैसे Sonu Nigam is a great singer. इस वाक्य में अ ग्रेट सिंगर एक फ्रेज है, जबकि सोनू निगम नाउन है। नाउन सोनू निगम के साथ, अर्थात ऑपोजिशन में रखा phrase a great singer noun Sonu Nigam की ही विशेषता बता रहा है। साथ में दिया गया अगला वाक्य भी उसी नाउन के बारे में कहता है, जैसे ही कंपोज्ड मैनी सॉन्ग्स अर्थात उसने कई गीत रचे। इसमें ही प्रोनाउन का प्रयोग नाउन सोनू निगम के लिए ही किया गया है। ऐसे में नया सिंपल सेंटेंस बनाने पर नाउन सोनू निगम के ठीक बाद फ्रेज अ ग्रेट सिंगर को कॉमा लगाकर लिख देंगे, जैसे Sonu Nigam a great singer composed many songs. यह कंपोज्ड दूसरे वाक्य की मुख्य क्रिया या मेन verb है। अगला उदाहरण देखें उदाहरण देखें उदाहरण देखें। Hari is my captain, he plays well. अर्थात हरि मेरा कप्तान है, वह अच्छा खेलता है। इस वाक्य में हरि कौन है? तो उत्तर होगा मेरा कप्तान। कौन अच्छा खेलता है? तो उत्तर होगा हरि या मेरा कप्तान। अतः हरि वही है जो मेरा कप्तान है और मेरा कप्तान वही है जो हरि है। अब जब वाक्य को संयुक्त कर एक साधारण वाक्य बनाएँगे तो मुख्य नाउन अर्थात हरि को पहले लिखेंगे और फिर तुरंत बाद एक कॉमा को रखकर माय कैप्टन शब्द को लिख देंगे। तत्पश्चात उनके कार्य को दिखाएँगे। अब इनके संयुक्त रूप को सुने। Hari my captain plays well, अर्थात हरि जो मेरा कप्तान है अच्छा खेलता है। यहाँ आपने ध्यान दिया होगा कि हरि नाउन के लिए ही माय कैप्टन शब्द का प्रयोग किया गया। यही अवस्था केस इन ऑपोजिशन कहलाती है। अगला उदाहरण सुने।
Pandit Nehru was the first prime minister of India. He wrote Discovery of India. अर्थात पंडित नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। उन्होंने डिस्कवरी ऑफ़ इंडिया लिखी। यहाँ इन वाक्यों पर ध्यान दें कि पंडित नेहरू कौन, तो उत्तर होगा भारत के प्रधानमंत्री, और भारत के प्रधानमंत्री कौन, तो उत्तर होगा पंडित नेहरू। दोनों नाउन एक ही व्यक्ति से जुड़े हैं, जिनका कार्य है रोट डिस्कवरी ऑफ़ इंडिया। अब इन वाक्यों को केस इन ऑपोजिशन के अनुसार संयुक्त करेंगे। Pandit Nehru, the first prime minister of India, wrote Discovery of India. अर्थात पंडित नेहरू, जो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, ने डिस्कवरी ऑफ़ इंडिया लिखी। अगला उदाहरण देखें। This is my friend, his name is Ram. अर्थात यह मेरा मित्र है, उसका नाम राम है। ये वाक्य नाउन या फ्रेज इन ऑपोजिशन के अनुसार संयुक्त होंगे। This is my friend Ram, अर्थात यह मेरा मित्र राम है। नंबर फोर, नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट द्वारा। नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट का हिंदी अर्थ है वास्तविक कर्ता, अर्थात पार्टिसिपल की सहायता से जब किसी वाक्य में वास्तविक कर्ता को प्रदर्शित करते हैं तो वही अवस्था नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट की होती है। इस नियम के अनुसार जब किसी साधारण वाक्य को संयुक्त कर पुनः साधारण वाक्य का रूप दिया जाता है तो उसमें दो प्रकार के पार्टिसिपल को यूज किया जाता है। Number one, present participle, number two, perfect participle. Number one, present participle की मदद से इसमें नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट अर्थात वास्तविक कर्ता को पहचानते हैं। वास्तविक कर्ता वही होता है जिसके साथ verb बी अर्थात is, am, are, was, were लगे हों। यही वाक्य जिसमें नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट तथा यदि verb बी है तो उसे प्रेजेंट पार्टिसिपल में बदलेंगे। इनके बाद आई दूसरी घटना वाले वाक्य को एक सिंपल कॉमा से जोड़कर ज्यों का त्यों लिख देते हैं। अब उदाहरण देखें। The class was over, the teacher turned out from the class, अर्थात कक्षा पूर्ण हुई, अध्यापक कक्षा से बाहर निकल आए। ध्यान दें, इनमें पहली घटना कक्षा पूर्ण होने की है तथा दूसरी घटना अध्यापक के कक्षा से बाहर आने की। अतः पहली घटना में वाक्य की क्रिया को देखते हैं कि उसमें यदि verb बी है तो उसे प्रेजेंट पार्टिसिपल में बदलेंगे और शेष वाक्य यथावत उनके साथ एक कॉमा से जोड़ देंगे। The class being over, the teacher turned out from the class, अर्थात कक्षा पूर्ण होते ही अध्यापक कक्षा से बाहर निकल आए। अगला उदाहरण सुने। The fog is dense, they can not see anything, अर्थात कोहरा घना है, वे लोग कुछ नहीं देख सकते हैं। इनका संयुक्त वाक्य होगा the fog being dense they can not see anything अर्थात कोहरा घना होने के कारण वे लोग कुछ नहीं देख सकते हैं। Number two perfect participle perfect इस पार्टिसिपल के प्रयोग के बारे में आप सभी जानते हैं कि इस पार्टिसिपल में हैविंग के साथ verb की थर्ड फॉर्म यूज़ की जाती है। परंतु यदि वाक्य पैसिव वॉइस में है तो उसमें हैविंग के साथ बीइंग को रखकर मुख्य क्रिया की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। जैसे the sunset the birds begin to return towards their nests अर्थात सूर्य छिप गया, चिड़िया अपने घोंसलों की ओर लौटने लगी। यह पहली घटना सूरज का छिपना है। इसमें verb बी का प्रयोग नहीं है, बल्कि एक पूर्ण क्रिया है। अतः इन्हें थर्ड फॉर्म में बदलकर हैविंग के साथ लिखेंगे। The sun having set the birds began to return towards their nests अर्थात सूर्य के छिपते ही चिड़िया अपने घोंसलों की ओर लौटने लगी। इसी प्रकार दूसरा उदाहरण देखें। The soldier arrived the mob dispersed अर्थात सैनिक पहुँच गए, भीड़ बिखर गई। इसका संयुक्त वाक्य होगा the soldier having arrived the mob dispersed अर्थात सैनिकों के पहुँचते ही भीड़ बिखर गई। अगला उदाहरण देखें। The sun was set the farmer came back their homes अर्थात सूर्य छिप गया था, किसान अपने घर लौट आए। यह ध्यान दें कि पहली घटना में पैसिव वॉइस की क्रिया है, अतः इनके परफेक्ट पार्टिसिपल में हैविंग बीन का प्रयोग होगा। इनका संयुक्त वाक्य होगा the sun having been set the farmers came back to their homes अर्थात सूर्य के छिपते ही किसान अपने घर लौट आए। Number five preposition with noun और जीरण। अब कुछ सिंपल सेंटेंस को संयुक्त करके पुनः सिंपल सेंटेंस बनाने के लिए एक प्रीपोजिशन की सहायता ली जाएगी, जो किसी नाउन अथवा जीरण के पूर्व में आकर वाक्यों को जोड़ेगी। प्रायः जब दिए गए दो साधारण वाक्यों में एक वाक्य से कारण या साधन का पता चले, तब प्रीपोजिशन का प्रयोग करके नया वाक्य बनाया जाता है।
प्रीपोजिशन का प्रयोग करने पर दूसरे वाक्य में आई क्रिया अर्थात verb को, चाहे वो किसी भी टेंस में हो, जीर्ण बना देंगे। अर्थात verb की फ़र्स्ट फॉर्म का प्रयोग कर उसमें आईएनजी लगाकर प्रीपोजिशन के आगे लिख देंगे। मुख्यतया इस प्रकार के यूसेज अर्थात उपयोग में आने वाले प्रीपोजिशन के कुछ नियम हैं, जैसे ऑन हिंदी अर्थ पर, फॉर के लिए, बिफोर के पहले या पहले ही, आफ्टर के बाद या बाद में, विद के साथ, विदाउट के बिना, बिसाइड्स के अतिरिक्त, इन में, इन स्पाइट ऑफ़ के बावजूद, इंस्टीड ऑफ़ के बदले में या बजाय, इन एडिशन टू के स्थान पर, अकॉर्डेंस विद के अनुसार, ओइंग टू के कारण, ड्यू टू के कारण, ऑन बिहाफ ऑफ़ की ओर से, इन ऑर्डर टू के लिए। ये अवश्य जानें कि दिए हुए कुछ प्रमुख प्रीपोजिशंस हैं जो किसी साधारण वाक्य को संयुक्त करने हेतु प्रमुखतया यूज़ किए जाते हैं, परंतु इनके अतिरिक्त अन्य और भी सेंस के अनुसार प्रयोग होते हैं। अब सीखिए कैसे किसी साधारण वाक्य अर्थात सिंपल सेंटेंस को संयुक्त किया जाता है। उदाहरण सुने और समझें। सीमा इज़ इल अर्थात सीमा बीमार है। She can not go to school अर्थात वह स्कूल नहीं जा सकती। यह अवश्य ध्यान दें कि प्रथम घटना सीमा का बीमार होना है तथा दूसरी घटना स्कूल न जाना। अतः पहली घटना में इल एडजेक्टिव को नाउन के रूप में बदलेंगे, तब उसे किसी प्रीपोजिशन जो अर्थ के अनुसार उपयुक्त हो के साथ रखेंगे। इल एडजेक्टिव का नाउन रूप इलनेस होगा। अब इन वाक्यों को संयुक्त इस प्रकार किया जाएगा। Owing to her illness Seema can not go to school अर्थात अपनी बीमारी के कारण सीमा स्कूल नहीं जा सकती। नोट, जब किसी नाउन के पूर्व प्रीपोजिशन प्रयुक्त करें, तब यह अवश्य ध्यान दें कि उस नाउन को किसी पॉजिटिव एडजेक्टिव से तो नहीं जोड़ना है। यदि ऐसा है तो अवश्य ही उस संबंधित प्रोनाउन को नाउन के साथ रखें, जैसे हर इलनेस। इसमें हर संबंधित प्रोनाउन है। यहाँ हर पॉजिटिव एडजेक्टिव है और इसे नाउन इलनेस के साथ ही रखा गया है। अलग रखने पर वाक्य अशुद्ध हो जाएगा।
अगला उदाहरण सुने। ही इज़ इंजर्ड अर्थात वह चोटिल है। ही वेंट टू स्कूल अर्थात वह स्कूल गया। यह विरोधी गुण को प्रकट किया गया है, अतः प्रीपोजिशन इन स्पाइट ऑफ़ जिसका अर्थ है कि बावजूद का प्रयोग किया जाएगा। In spite of his injury he went to school अर्थात चोट के बावजूद वह स्कूल गया। अगला उदाहरण सुने। द मून रोज अर्थात चाँद निकल गया। Their journey was not ended अर्थात उन लोगों की यात्रा समाप्त नहीं हुई थी। इन वाक्यों को जोड़ने में बिफोर का प्रयोग होगा, क्योंकि यात्रा पूर्ण होने के पूर्व ही चाँद निकल गया। The moon rose before the end of their journey अर्थात उन लोगों की यात्रा पूर्ण होने के पूर्व ही चाँद निकल गया। नंबर सिक्स एडवर्ब या एडवर्बियल फ्रेज का प्रयोग करके। अब यहाँ हम लोग एडवर्ब की सहायता से वाक्यों को संयुक्त करेंगे। एडवर्ब साधारणतया एल वाई को शब्द के अंत में जोड़कर बनाया जाता है। यदि एक वाक्य के कुछ शब्द मिलकर एडवर्ब का कार्य करते हैं, तब उन्हें एडवर्बियल फ्रेज कहा जाता है। एडवर्ब या एडवर्बियल फ्रेज का प्रयोग सिंपल सेंटेंस को जोड़ने के लिए तब किया जाता है, जब दिए गए दो वाक्यों में से कोई एक वाक्य दूसरे वाक्य की मुख्य क्रिया की विशेषता बताता है। जैसे he goes to college he is punctual अर्थात वह कॉलेज जाता है, वह वक्त का पाबंद है। इसमें पहले सेंटेंस की मुख्य क्रिया है गोज दूसरे वाक्य में गोज की विशेषता बताई गई है कि जाने में वक्त की पाबंदी का ध्यान रखता है। ऐसे में जो वाक्य विशेषता बताएँ, उसे एडवर्ब या एडवर्बियल फ्रेज में बदलेंगे। अतः पंचुअल को एडवर्ब पंचुअली में बदल देंगे और पहले वाक्य के बाद लिख देंगे। अब नया सेंटेंस होगा he goes to college punctually यहाँ यह ध्यान रखें कि वाक्यों में एडवर्ब पहले से ही दिए होते हैं। उन्हीं को रखने से ही वाक्य पूर्ण हो जाता है। अन्यथा शब्दों को एडवर्ब की भांति यूज़ करना होता है। इसे उदाहरण से समझें। इट इज़ सर्टेन अर्थात यह निश्चित है। He will pass this year अर्थात वह इस साल पास होगा। यहाँ इन वाक्यों में प्रथम वाक्य ऐसा है जो दूसरे के पूरे घटनाक्रम को प्रभावित कर रहा है। अतः एडजेक्टिव सर्टेन को लेकर उसमें एल वाई जोड़कर उसको एडवर्ब के रूप में प्रयोग करेंगे। नोट, जैसा कि पहले ही बताया जा चुका है, ध्यान रखें कि जब कोई एडवर्ब किसी वाक्य के पूरे घटनाक्रम को प्रभावित करता है तो उसे प्रायः वाक्य के आरंभ में लिखते हैं।
अब सर्टेन के साथ एल वाई जोड़ें तो वह सर्टेनली होगा, जो दूसरे वाक्य के आरंभ में जोड़ा जाएगा। वाक्य सुने। Certainly he will pass this year अर्थात निश्चित रूप से वह इस साल पास होगा। जैसा कि हम समझ सकते हैं सर्टेनली शब्द पूरे वाक्य को प्रभावित कर रहा है। इसी प्रकार अगला उदाहरण देखें। ही वॉज़ ब्रेव अर्थात वह बहादुर था। ही फॉट द ब्रिटिश अर्थात वह ब्रिटिश से लड़ा। यह एडजेक्टिव अर्थात विशेषण ब्रेव है, जिसे एडवर्ब के रूप में बदलने हेतु उसके अंत में एल वाई जोड़ देंगे। संयुक्त वाक्य इस प्रकार होगा। He fought the British bravely अर्थात वह बहादुरी पूर्वक अंग्रेज़ों से लड़ा। अगला उदाहरण सुने। द सनसेट अर्थात सूर्य अस्त हो गया। The boys had not finished the game अर्थात लड़के खेल को समाप्त नहीं कर पाए थे। यह कार्य को समय के संदर्भ में देख रहे हैं, जो सनसेट अर्थात सूर्य के छिपने से जुड़ा है। अतः इसे ही एडवर्ब का रूप देंगे। The boy had not finished the game by sunset अर्थात सूर्य छिपने तक लड़के खेल पूरा नहीं कर पाए थे। अब अगला उदाहरण समझें। It started raining he did not reach home अर्थात वर्षा होने लगी, वह घर नहीं पहुँचा था। ध्यान दें, यहाँ भी कार्य का समय के संदर्भ में होना बताया गया है, जो बारिश होने की घटना से जुड़ा है। अतः यह बिफोर जो कि एडवर्ब ऑफ़ टाइम है, का प्रयोग करेंगे। इस प्रकार हमने अनेक साधारण वाक्यों को जोड़कर एक नया साधारण वाक्य बनाना सीखा। कंपाउंड सेंटेंस अब हम कंपाउंड सेंटेंस अर्थात संयुक्त वाक्य बनाना सीखेंगे, जो उपयुक्त कंजक्शन अर्थात समुच्चय बोधक शब्द के साथ संयुक्त किया जाता है। ध्यान रखें कि इनमें दो क्लॉज होंगे, एक प्रिंसिपल क्लॉज अर्थात प्रधान उपवाक्य और दूसरा कोऑर्डिनेटिंग क्लॉज अर्थात सहायक उपवाक्य। ये दोनों क्लॉज कंजक्शन द्वारा जोड़ी जाती है, परंतु एक स्वतंत्र उपवाक्य की भांति अपना सेंस अर्थात अर्थ देती है। जैसे, Hari as well as his brother works hard अर्थात जिस प्रकार हरि कठिन परिश्रम करता है, उसी प्रकार उसका भाई भी करता है। इन दोनों क्लॉजेस पर ध्यान दें। ये दोनों एक दूसरे से स्वतंत्र हैं। किसी का किसी पर भी आश्रय नहीं है। यही अवस्था प्रमुख है, जो कंपाउंड सेंटेंस अर्थात संयुक्त वाक्य में मिलती है। कंपाउंड सेंटेंसेस बनाने के लिए कंजक्शंस और उनके प्रयोग। नंबर वन, क्यूमुलेटिव क्यूमुलेटिव कंजक्शंस के बारे में आपको इससे संबंधित अध्याय में बताया गया है। यहां हम समझें कि ये वे कंजक्शंस होते हैं जो युग्म अर्थात जोड़े का आभास देते हैं। इसमें आने वाले प्रमुख कंजक्शंस हैं and अर्थात और, बोथ and अर्थात दोनों और, नॉट ओनली बट ऑल्सो अर्थात नहीं केवल बल्कि भी, एज वेल एज अर्थात उसी तरह जिस तरह आदि प्रमुख हैं। अब आइए इन्हें कुछ उदाहरणों के माध्यम से समझते हैं। Ram is an intelligent boy. He is also an industrious boy. ध्यान दें कि ये दो साधारण वाक्य अर्थात सिंपल सेंटेंसेस हैं, जिन्हें कंपाउंड सेंटेंस के रूप में बदलना है। ये आपको ज्ञात है कि कंपाउंड सेंटेंस की क्लॉज अर्थात उपवाक्य सदैव एक दूसरे से मुक्त रहती है, कोई किसी पर आश्रित नहीं रहती। यह भी ध्यान रखें कि मुख्य उपवाक्य बनाते समय जो पहले प्रभावित घटना होती है उसी को मुख्य उपवाक्य बनाते हैं, तत्पश्चात अन्य उपवाक्य जोड़ते हैं। अब एक उदाहरण से समझते हैं। रमन एक बुद्धिमान लड़का है तथा वह परिश्रमी लड़का भी है। यहाँ इन दोनों वाक्यों में रमन के गुण का बोध होता है, जिसमें प्रथम गुण इंटेलिजेंट अर्थात बुद्धिमान है तथा द्वितीय गुण इंडस्ट्रियस अर्थात परिश्रमी है। इनमें बुद्धिमान गुण को व्यक्त करने वाले वाक्य को कंपाउंड सेंटेंस का मुख्य उपवाक्य बनाना उचित है, क्योंकि यह द्वितीय गुण इंडस्ट्रियस पर ज्यादा प्रभावी है। अतः इनका संयुक्त वाक्य होगा Raman is an intelligent and industrious boy, अर्थात रमन एक बुद्धिमान और परिश्रमी लड़का है। इस वाक्य में कंजक्शन and का प्रयोग किया गया है। दूसरा वाक्य सुने, Raman is not only intelligent but also industrious, अर्थात रमन न केवल बुद्धिमान ही है बल्कि परिश्रमी भी है। इस वाक्य में conjunction not only but also का प्रयोग किया गया है। अगला वाक्य सुने, Raman is an intelligent as well as industrious boy, अर्थात रमन जिस तरह एक बुद्धिमान लड़का है उसी तरह परिश्रमी भी है। इसमें कंजक्शन एज वेल एज का प्रयोग किया गया है। Raman is both intelligent and industrious boy, अर्थात रमन बुद्धिमान और परिश्रमी दोनों है। इसमें कंजक्शन बोथ and का प्रयोग किया गया है। अब पुनः कुछ साधारण वाक्य लेते हैं और इन्हें संयुक्त वाक्य में परिवर्तित करते हैं। शी इज पुअर, अर्थात वह गरीब है।
She is bankrupt अर्थात वह दिवालिया है। इन दोनों वाक्य के synthesis के कई प्रकार हो सकते हैं। नंबर वन, एंड से जोड़ने पर संयुक्त वाक्य सुने। She is poor and bankrupt अर्थात वह गरीब और दिवालिया है। Number two, not only but also जोड़ने पर संयुक्त वाक्य बनेगा। She is not only poor but also bankrupt अर्थात वह न केवल गरीब है बल्कि दिवालिया भी है। Number three, as well as से जोड़ने पर संयुक्त वाक्य बनेगा। She is poor as well as bankrupt अर्थात वह गरीब के साथ दिवालिया भी है। नंबर फोर, बोथ एंड से जोड़ने पर संयुक्त वाक्य बनेगा। She is both poor and bankrupt अर्थात वह गरीब और दिवालिया दोनों है। एडवर्जिटिव, ये विरोध प्रकट करने वाले कंजक्शंस हैं। इसमें आने वाले कंजक्शंस इस प्रकार हैं। Though, although, yet, still, but, nevertheless, however, ever आदि। अब ध्यान दें कि दो तथा ऑल्दो के साथ येट का प्रयोग किया जाता है। यदि दो या ऑल्दो के बाद कॉमा लगा हो तो येट का प्रयोग नहीं किया जाता है। दो, ऑल्दो, येट, इसका हिंदी अर्थ होता है यद्यपि, फिर भी। जैसे ही वर्कड हार्ड अर्थात उसने कड़ी मेहनत की। ही फेल्ड अर्थात वह फेल हो गया। इन्हें जब संयुक्त वाक्य करेंगे तो वाक्य इस प्रकार बनेगा। Though he worked hard yet he failed अर्थात यद्यपि उसने कड़ी मेहनत की फिर भी वह फेल हो गया। अगला उदाहरण सुने। शी इज पुअर अर्थात वह गरीब है। शी इज ऑनेस्ट अर्थात वह ईमानदार है। इनका संयुक्त वाक्य होगा though she is poor yet she is honest अर्थात यद्यपि वह गरीब है फिर भी वह ईमानदार है। इसी प्रकार आप येट का भी प्रयोग कर सकते हैं जो बिना दो या ऑल्दो के भी प्रयोग होता है। Hari worked hard yet he failed अर्थात हरि ने कठिन परिश्रम किया फिर भी वह फेल हो गया। अब ध्यान दें कि स्टिल का भी हिंदी अर्थ है अभी भी, अर्थात यह भी येट की भांति कार्य करता है।
She was annoyed still she kept quiet अर्थात वह क्रोधित थी, फिर भी शांत रही। The fog was dense still I could see everything अर्थात कोहरा घना था, फिर भी मैं सब कुछ देख सकता था। महत्वपूर्ण एडवर्सेटिव कंजक्शंस निम्न है। नंबर वन बट इसका हिंदी अर्थ होता है परंतु या बल्कि या लेकिन। यह भी एक दूसरे का विरोधी भाव प्रकट करता है। He is slow but he is steady अर्थात वह धीमा है, परंतु वह दृढ़ है। दूसरा उदाहरण सुने। Ravi knows English but he can not speak अर्थात रवि अंग्रेज़ी जानता है, पर वह बोल नहीं सकता है। नंबर टू नेवरदलेस इसका हिंदी अर्थ होता है तथापि या ऐसा होने पर भी। यह भी विरोधी गुण प्रकट करता है। He failed nevertheless he did not improve himself अर्थात वह असफल हुआ, तथापि उसने अपने आप में सुधार नहीं किया। पुनः उदाहरण सुने। He was industrious nevertheless he did not work to earn अर्थात वह मेहनती था, तथापि उसने जीविका के लिए कार्य नहीं किया। नंबर थ्री हाउएवर इसका हिंदी अर्थ है, फिर भी तो भी, चाहे जैसे भी। यह किसी कार्य का विरोध प्रकट करता है, जैसे however he finished his line he was too weak अर्थात वह कमज़ोर था तो भी उसने अपनी लाइन पूर्ण की। He is fat however he can walk quickly अर्थात वह मोटा है, फिर भी वह तेज़ी से टहल सकता है। इस तरह के कंजक्शंस अर्थात समुच्चय बोधक शब्दों का प्रयोग कर विरोधी कार्यों को प्रकट करते हैं। नंबर टू अल्टरनेटिव इन्हें वैकल्पिक कंजक्शन भी कहते हैं। इसके अंतर्गत रुचि या पसंद के अनुरूप विकल्प प्रकट करने वाले कंजक्शंस आते हैं आते हैं। इनमें आने वाले कंजक्शंस नाउन्स के मध्य विकल्प प्रकट करते हैं, जैसे और, ईदर और, नीदर नॉर नॉर आदि। नंबर वन, और। इसका हिंदी अर्थ होता है अथवा। उदाहरण he does not like to be borrower अर्थात वह ऋणदाता होना नहीं पसंद करता।
He does not like to be lender अर्थात वह ऋणग्राही होना नहीं पसंद करता। यहां ध्यान दें कि इन वाक्यों में एक व्यक्ति के दो रूप हैं और वह दोनों नहीं बनना चाहता। इनका संयुक्त वाक्य होगा He does not like to be borrower or lender अर्थात वह ऋणदाता या ऋणग्राही नहीं होना चाहता। अगला उदाहरण देखें। कम इन अर्थात अंदर आओ। गो आउट अर्थात बाहर जाओ। इनका संयुक्त वाक्य होगा कम इन और गो आउट अर्थात अंदर आओ या बाहर जाओ। अगला उदाहरण देखें। प्लीज कॉल मी अर्थात मुझे कॉल करें। Please send me a message अर्थात मुझे एक संदेश भेजें। इनका संयुक्त वाक्य बनेगा प्लीज कॉल मी और सेंड अ मैसेज अर्थात कृपया मुझे कॉल करें या एक मैसेज भेजें। नंबर टू, ईदर और। इनका हिंदी अर्थ होता है या तो अथवा या। उदाहरण, ईदर आई मीट हिम और I will call him अर्थात या तो मैं उनसे मिलूंगा या मैं उनसे बात करूंगा। द्वितीय उदाहरण सुने, I shall buy a book अर्थात मैं एक पुस्तक खरीदूंगा। I shall buy a copy अर्थात मैं एक कॉपी खरीदूंगा। इनका संयुक्त वाक्य होगा I shall buy either a book or copy अर्थात मैं या तो एक पुस्तक खरीदूंगा या एक कॉपी खरीदूंगा। नोट, यहां ध्यान रखें कि ईदर और से कोई क्लॉज अर्थात उपवाक्य या कोई शब्द जोड़ सकते हैं, जैसा कि आप पहले और दूसरे उदाहरण में सुन चुके हैं कि जब इनका प्रयोग कर्ता के रूप में होता है तो उस वाक्य की क्रिया को हमेशा और के साथ जुड़ी नाउन या प्रोनाउन के अनुसार ही रखेंगे। अगला उदाहरण सुने, Either Hari or his friends are going to play cricket match अर्थात या तो हरि या उसके मित्र मैच खेलने जा रहे हैं। यहां वाक्य में ध्यान दें तो और के बाद आया नाउन हिज फ्रेंड्स है जो प्लूरल नंबर में है, अतः verb आर भी प्लूरल है। अगला उदाहरण देखें, ईदर सीमा और I am taking a part in this drama या तो सीमा या मैं इस ड्रामा में भाग ले रहा हूं। ध्यान दें, यहां वाक्य में और के बाद प्रोनाउन आई का प्रयोग है, अतः verb एम का प्रयोग आई के अनुसार किया गया है। नंबर थ्री, नीदर नॉर इसका हिंदी अर्थ है ना तो या ना। यह ईदर और का विपरीत अर्थ देता है, अर्थात यह सदैव नेगेटिव सेंस प्रकट करता है। अतः इनसे जुड़ने वाली किसी भी क्लॉज में नॉट या नेवर अर्थात किसी भी नकारात्मक शब्द का प्रयोग नहीं किया जाता है। उदाहरण सुने। Neither he nor his friends are going to play अर्थात न तो वह और न ही उसके मित्र खेलने जा रहे हैं। नोट, यहाँ ईदर और की भांति सभी नियम लागू होंगे। उदाहरण सुने। He neither plays nor let me play अर्थात वह ना तो खेलता है, ना ही मुझे खेलने देता है। यहाँ इस वाक्य में नीदर और नॉर दोनों नेगेटिव वर्ड की तरह कार्य कर रहे हैं। अगला उदाहरण सुने। Divya would like to take neither coffee nor tea अर्थात दिव्या ना तो कॉफ़ी लेना चाहेगी, ना ही चाय। अगला उदाहरण देखें। Neither the teacher nor students will go to Agra अर्थात न तो अध्यापक ना ही विद्यार्थी आगरा जाएँगे। एक बार फिर उदाहरण देखते और समझते हैं। चूँकि इनके संपूर्ण यूसेज अर्थात प्रयोग ईदर और की भांति ही हैं। Neither Hari nor they are making a noise अर्थात न तो हरि और न ही वे लोग शोर मचा रहे हैं। इस प्रकार हम लोग इस कंजक्शन के द्वारा इच्छानुकूल विकल्प को व्यक्त कर सकते हैं। नंबर थ्री इलेटिव इसमें आने वाले कंजक्शंस के द्वारा परिणाम अर्थात रिज़ल्ट को बताया जाता है। इनमें प्रमुख कंजक्शंस हैं देयरफॉर, सो, फॉर इत्यादि। अब हम क्रम से सभी इलेटिव कंजक्शंस का प्रयोग समझेंगे। नंबर वन देयरफॉर इसलिए या अतएव के अर्थ में प्रयोग किया जाता है। यह किसी घटना के परिणाम की सूचना देता है, जैसे ही स्टडीड मच अर्थात उसने बहुत अध्ययन किया। He got high rank in the class अर्थात उसने प्राप्तांकों में उच्च श्रेणी बनाई। यहां ध्यान दें, प्रथम वाक्य घटनाक्रम को बताता है, जबकि द्वितीय वाक्य उसका परिणाम बताता है। इनका संयुक्त वाक्य होगा he studied much therefore he got high rank in the class अर्थात वह अत्यधिक अध्ययन करता था, इसलिए उसने कक्षा में उच्च स्थान प्राप्त किया। पुनः उदाहरण सुने। He was obstinate अर्थात वह हठी था। He was punished अर्थात उसे सजा दी गई। इनका संयुक्त वाक्य होगा। He was obstinate therefore he was punished अर्थात वह हठी था, इसलिए उसे सजा दी गई। जब देयरफॉर से किसी परिणाम की सूचना मिलती है तो इनमें किसी प्रकार का कोई दबाव नहीं होता।
भाव में पूर्ण सहजता आ जाती है। उदाहरण देखें। The new trains have more powerful engines अर्थात नई ट्रेनों के पास अधिक शक्तिशाली इंजन हैं। दे आर फास्टर अर्थात वे अधिक वेगवती हैं। यहाँ ध्यान दें, प्रथम वाक्य का परिणाम द्वितीय वाक्य है। इनका संयुक्त वाक्य होगा the new trains have more powerful engines therefore they are faster अर्थात नई ट्रेनों के पास ज़्यादा शक्तिशाली इंजन है, इसलिए वे अधिक वेगवती हैं। नंबर टू सो इसका हिंदी अर्थ है इसलिए। ये अपने बताए हुए परिणामों को अधिक शक्तिशाली ढंग से प्रस्तुत करता है। उदाहरण सुने। ही वॉज़ पुअर अर्थात वह गरीब था। दे हेल्प्ड हिम अर्थात वे लोग उसकी सहायता करते थे। He was poor so they helped him अर्थात वह गरीब था इसलिए वे लोग उसकी सहायता करते थे। अगला उदाहरण सुने। इट इज़ रेनिंग हैवीली अर्थात ज़ोर से बारिश हो रही है। I will take an umbrella with me अर्थात मैं अपने साथ एक छाता अवश्य लूँगा। इनका संयुक्त वाक्य होगा it is raining heavily so I will take an umbrella with me अर्थात ज़ोर ज़ोर से बारिश हो रही है, इसलिए मैं अपने साथ एक छाता लूँगा। नंबर थ्री फॉर इसका कंजक्शन के रूप में हिंदी अर्थ है, क्योंकि यह बिकॉज़ की भांति यूज़ होता है। यह किसी कार्य के कारण को प्रबल रूप से व्यक्त करता है। उदाहरण सुने उदाहरण सुने उदाहरण सुने। I can not see anything अर्थात मैं कुछ भी नहीं देख सकता हूँ। इट इज़ डार्क इनफ अर्थात काफ़ी अंधेरा है। इनका संयुक्त वाक्य होगा I can not see anything for it is dark enough अर्थात मैं कुछ भी नहीं देख सकता, क्योंकि काफ़ी अंधेरा है। अगला उदाहरण देखें। The children soon lost their way अर्थात बच्चे शीघ्र ही अपना मार्ग भूल गए। They had never been in the forest before अर्थात वे लोग पहले कभी जंगल में नहीं गए थे। इनका संयुक्त वाक्य होगा the children soon lost their way for they had not been in the forest before अर्थात बच्चे शीघ्र ही अपना रास्ता भूल गए क्योंकि वे लोग कभी पहले जंगल नहीं गए थे। यही इनका संयुक्त वाक्य होगा। नोट, ये ध्यान देने का प्रयास करें कि किसी क्लॉज अर्थात उपवाक्य को फॉर के द्वारा अत्यंत प्रभावशाली ढंग से प्रस्तुत किया जा सकता है, जो बोलकर या उच्चारित करके ही समझा जा सकता है, क्योंकि प्रबल का अर्थ ही है ज़ोर देते हुए बोलकर। अगला उदाहरण सुने। ही डाइड सून अर्थात वह शीघ्र मर गया। ही हैड कैंसर अर्थात उसे कैंसर था। इसका संयुक्त वाक्य होगा he died soon for he had cancer अर्थात वह शीघ्र मर गया क्योंकि उसे कैंसर था।
कॉम्प्लेक्स सेंटेंस यानी मिश्रित वाक्य। अब यहां सर्वप्रथम क्लॉजेज अर्थात उपवाक्यों के बारे में जानेंगे। ध्यान दें कि क्लॉजेज अर्थात उपवाक्य क्या हैं। क्लॉज अर्थात उपवाक्य वे शब्द या शब्दों के समूह जो किसी वाक्य का भाग हों तथा अपने साथ एक ही कर्ता और क्रिया को रखें, उपवाक्य या क्लॉज कहलाते हैं। अर्थात a group of words that make a part of sentence containing a subject and a verb is called clause. ये तीन प्रकार के होते हैं। नंबर वन, प्रिंसिपल क्लॉज अर्थात प्रधान उपवाक्य। नंबर टू, कोऑर्डिनेटिंग क्लॉज अर्थात सह उपवाक्य। नंबर थ्री, सबऑर्डिनेटिंग अर्थात आश्रित उपवाक्य। अब ध्यान दें, जब प्रिंसिपल क्लॉज और कोऑर्डिनेटिंग क्लॉज संयुक्त होती हैं तो कंपाउंड सेंटेंस बनता है, लेकिन जब प्रिंसिपल क्लॉज के साथ सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज संयुक्त होती है तो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनता है। ध्यान दें, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस को हिंदी में मिश्रित वाक्य भी कहते हैं, क्योंकि इनके प्रिंसिपल क्लॉज अर्थात प्रमुख उपवाक्य के साथ जब सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज अथवा आश्रित उपवाक्य मिलता है तो प्रिंसिपल क्लॉज ही एकमात्र स्वतंत्र क्लॉज बनता है, जबकि इनकी सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज अपने सेंस अर्थात भाव को पूर्ण करने हेतु इन पर हमेशा आश्रित रहती हैं। यह सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज अर्थात आश्रित वाक्य तीन प्रकार के होते हैं, जो इस प्रकार हैं। Number one, noun clause. Number two, adjective clause. Number three, adverb clause. Number one, noun clause ऐसा उपवाक्य जो किसी वाक्य में नाउन की भांति प्रयोग किया जाए, नाउन क्लॉज कहलाता है। यह उपवाक्य प्रिंसिपल क्लॉज अर्थात प्रमुख उपवाक्य की मुख्य क्रिया अर्थात मेन verb के पहले नॉमिनेटिव केस में अथवा मुख्य क्रिया के बाद ऑब्जेक्टिव केस में प्रयोग किया जाता है। नाउन क्लॉज बनाने के लिए दिए गए उपवाक्य में एक वाक्य में शब्दों who, which, why, what, when, that, if आदि को संयोजक अर्थात कंजक्शन के रूप में लगा देते हैं। इनका हिंदी अर्थ होगा या की, जो की, जो कुछ आदि। अब उदाहरण समझें, जैसे Ram is a naughty boy, every teacher knows it, अर्थात राम एक शैतान लड़का है, हर टीचर यह जानता है।
अब यहाँ प्रश्न करेंगे कि हर टीचर क्या जानता है तो उत्तर होगा कि राम एक शैतान लड़का है। यहाँ दैट जिसका अर्थ होगा कि का प्रयोग करके अगला वाक्य जिससे हमारे प्रश्न का उत्तर मिल रहा है, को नाउन क्लॉज बना देंगे। अब नया वाक्य होगा every teacher knows that Ram is a naughty boy यह मुख्य वाक्य एवरी टीचर नोज़ की मुख्य क्रिया नोज़ के आगे सब ऑर्डिनेट क्लॉज अर्थात आश्रित उपवाक्य जोड़ा गया है। अतः यह नाउन क्लॉज का प्रयोग ऑब्जेक्टिव केस में हुआ है। इसमें that plus clause noun clause है। अब अगला उदाहरण समझें। He is an honest person this is known to all अर्थात वह एक ईमानदार व्यक्ति है। यह सबको पता है। यह प्रश्न करें कि सबको क्या पता है। उत्तर मिलेगा कि वह एक ईमानदार व्यक्ति है। कि जिस वाक्य में आया, उसे ही दैट लगाकर नाउन क्लॉज बना देंगे। अब नया वाक्य होगा that is an honest person is known to all यहाँ that is an honest person जो कि नाउन क्लॉज है नॉमिनेटिव केस में प्रयुक्त हुआ है। अब कुछ अन्य उदाहरण समझें। It is certain that he will be late अर्थात यह निश्चित है कि उसे देर लगेगी। यहाँ दैट के साथ आई क्लॉज सब ऑर्डिनेटिंग क्लॉज है और it is certain principal clause के साथ ऑब्जेक्टिव केस में यूज़ किया गया है। अतः यह अवस्था नाउन क्लॉज की है। इसी प्रकार अगला उदाहरण देखें। Except that he is short sighted he is fit for the post अर्थात सिवाय इसके कि उसे निकट दृष्टि दोष है, वह इस पद के लिए उपयुक्त है। ध्यान दें, यहाँ एक्सेप्ट दैट के साथ आई क्लॉज सब ऑर्डिनेटिंग क्लॉज है, जो नॉमिनेटिव केस अर्थात कर्ता कारक के रूप में है। अतः यह नाउन क्लॉज है। ये नाउन क्लॉज पाँच प्रकार से यूज़ किया जाता है। नाउन क्लॉज का प्रयोग उसी प्रकार होता है, जिस तरह किसी वाक्य में नाउन का प्रयोग होता है। नाउन क्लॉज का प्रयोग हम पाँच प्रकार से कर सकते हैं। नंबर वन, किसी verb के subject के रूप में, अर्थात as subject to a verb. Number two, किसी verb के object के रूप में, अर्थात as object to a verb. Number three, किसी प्रीपोजिशन के object के रूप में, अर्थात as an object to a preposition. A.
नंबर फोर, किसी verb के कॉम्प्लीमेंट के रूप में, अर्थात as a complement to a verb. Number five, किसी अन्य नाउन के साथ, अर्थात केस इन ऑपोजिशन के रूप में। अब हम इन प्रयोगों को क्रमशः समझेंगे। अब हम नाउन क्लॉज के प्रयोग को समझेंगे। Number one, subject to a verb, अर्थात किसी verb के लिए कर्ता का कार्य करते हुए या नॉमिनेटिव केस अर्थात कर्ता कारक के रूप में इनका प्रयोग किया जाता है। ही वॉज़ अ लॉयर, अर्थात वह एक वकील था। It was known to all, अर्थात यह सब लोगों को पता था। अब इन दोनों वाक्यों को जब subject to a verb की भांति अर्थात किसी क्रिया के लिए कर्ता की भांति प्रयोग करेंगे तो दैट का प्रयोग वाक्य के आरंभ में करेंगे, जो सबऑर्डिनेट क्लॉज अर्थात आश्रित उपवाक्य होगा, और इनका प्रिंसिपल क्लॉज अर्थात प्रमुख उपवाक्य इनके बाद यूज होगा। अब इनके संयुक्त वाक्य को देखें। That he was a lawyer was known to all. This was spread everywhere, अर्थात ये चारों ओर फैल गया था। She was the best singer, अर्थात वो एक सर्वश्रेष्ठ गायिका थी। इनका संयुक्त वाक्य होगा that she was the best singer was spread everywhere, अर्थात कि वो एक सर्वश्रेष्ठ गायिका थी, ये बात चारों ओर फैल गई थी। अगला उदाहरण, he is short sighted, he is fit for the post, अर्थात इसे छोड़कर कि उसे निकट दृष्टि दोष है, वह इस पद के लिए उपयुक्त है। इसका संयुक्त वाक्य होगा except that he is short sighted, he is fit for the post, अर्थात इसे छोड़कर कि उसे दृष्टि दोष है, वह इस पद के लिए उपयुक्त है। Number two, object to a verb, किसी verb के ऑब्जेक्ट के रूप में जब सब ऑर्डिनेटिंग क्लॉज आए तो वह ऑब्जेक्ट टू अ verb होगा। अब उदाहरण सुने। You are a repentant, तुम पछतावा करने वाले अथवा पश्चातापी हो। I will not forget it, मैं तुम्हें नहीं भूलूंगा। इनका संयुक्त वाक्य बनेगा I will not forget that you are a repentant, अर्थात मैं तुम्हें नहीं भूलूंगा कि तुम एक पश्चातापी हो। अगला उदाहरण देखें। His friend is very dull boy, अर्थात उसका मित्र बहुत सुस्त लड़का है। एवरीवन नोज इट, अर्थात ये सभी जानते हैं।
यहां ध्यान दें, प्रमुख उपवाक्य को पहले रखें, जिसके साथ दैट कंजक्शन से सब ऑर्डिनेटिंग क्लॉज को जोड़ दिया जाएगा, जो अपने मुख्य उपवाक्य की ऑब्जेक्ट बनेगी। नोट, ये अवश्य ध्यान रखें कि वाक्य में ऑब्जेक्ट को जानने हेतु उसकी मुख्य क्रिया के साथ व्हाट अर्थात क्या और हुम अर्थात किससे से प्रश्न किया जाता है। प्राप्त उत्तर उस वाक्य का ऑब्जेक्ट होता है। इनकी मुख्य क्रिया को हम लोग इनके प्रिंसिपल क्लॉज अर्थात मुख्य उपवाक्य से लेंगे और उन प्रश्नवाचक शब्दों की सहायता से ऑब्जेक्ट को जानने का प्रयास करेंगे। जैसे सभी लोग क्या जानते हैं कि उसका मित्र बहुत सुस्त है, अर्थात his friend is very dull boy. ये सब ऑर्डिनेटिंग क्लॉज के रूप में ऑब्जेक्ट होगा। इनका संयुक्त वाक्य होगा everyone knows that his friend is a very dull boy, अर्थात सभी जानते हैं कि उसका मित्र बहुत सुस्त लड़का है। अगला उदाहरण देखें। Mahatma Gandhi was a social reformer, अर्थात महात्मा गांधी एक समाज सुधारक थे। It was known to all, अर्थात ये सबने जाना था। अब इनका संयुक्त वाक्य होगा it was known to all that Mahatma Gandhi was a social reformer, अर्थात ये सबने जाना था कि महात्मा गांधी एक समाज सुधारक थे। पुनः उदाहरण देखें। रीटा वॉज अ डांसर, अर्थात रीता एक नर्तकी थी। इट स्प्रेड एवरीवेयर, अर्थात ये चारों ओर फैल गया था। इनका संयुक्त वाक्य होगा Rita was a dancer that spread everywhere, अर्थात रीटा एक नर्तकी थी जो चारों ओर फैल गया था। Number three, object to a preposition. इस प्रकार के यूसेज अर्थात उपयोग में नाउन क्लॉज में आने वाले ऑब्जेक्ट अपने साथ एक प्रीपोजिशन शब्द भी रखते हैं भी रखते हैं जिन्हें फंक्शन ऑफ नाउन के अनुसार ऑब्जेक्ट टू अ प्रीपोजिशन कहा जाता है। उदाहरण सुने और समझें। प्लीज पे अटेंशन, अर्थात कृपया ध्यान दें। Your teacher is teaching you, अर्थात आपके अध्यापक आपको पढ़ा रहे हैं। अब इन दोनों क्लॉज को संयुक्त किया जाएगा, जिनमें अंतिम क्लॉज अग्रिम उपवाक्य का रूप होगी। अब ध्यानपूर्ण वाक्य को सुने। Please pay attention to what your teacher is teaching you, अर्थात कृपया ध्यान दें जो भी आपके अध्यापक आपको पढ़ा रहे हैं।
यहां ध्यान दें, to what your teacher is teaching you verb pay attention का ऑब्जेक्ट है, जिनके पहले प्रीपोजिशन टू लगा है। अतः यह अवस्था ऑब्जेक्ट टू अ प्रीपोजिशन की है। अगला उदाहरण देखें। I told you that yesterday, अर्थात मैंने आपसे कल जो बताया। You must rely on it, अर्थात आपको उस पर अवश्य भरोसा करना चाहिए। इन्हें संयुक्त वाक्य के रूप में बदलेंगे। You must rely on what I told you yesterday, अर्थात आपको मैंने जो भी कल बताया उस पर अवश्य भरोसा करना चाहिए। अगला उदाहरण सुनें। देयर आर सम स्टूडेंट्स, अर्थात कुछ विद्यार्थी हैं। आई टीच देम, अर्थात मैं उन्हें पढ़ाता हूं। इन्हें संयुक्त करेंगे। There are some students to whom I teach, अर्थात कुछ विद्यार्थी हैं जिनको मैं पढ़ाता हूं। यहां आपने ध्यान दिया होगा कि अंतिम वाक्य में देम शब्द लगा हुआ था, जिसे संयुक्त वाक्य से हटा दिया गया है, क्योंकि अब संयुक्त वाक्य में देम का स्थान टू हुम ले चुका है। Number four, complement to a verb. जब किसी वाक्य का शब्द या शब्द समूह वाक्य में अपनी क्रिया के साथ केवल अपना अर्थ रखता है, परंतु उस क्रिया पर कोई प्रभाव न डाले, वह अवस्था फंक्शन ऑफ नाउन के अनुसार कॉम्प्लीमेंट टू अ verb की होती है। उदाहरण सुने। Ram has failed in examination, अर्थात राम अपनी परीक्षा में असफल हो गया। The reason is his carelessness, अर्थात कारण उसकी लापरवाही है। इसे संयुक्त करेंगे। The reason of Ram's failure in the examination is that he is careless, अर्थात परीक्षा में राम की असफलता का कारण है कि वह लापरवाह है। यह verb इज के बाद ही इज केयरलेस कॉम्प्लीमेंट की तरह यूज किया गया है, जो verb इज का कॉम्प्लीमेंट है। अगला उदाहरण सुने। He was elected the monitor of his class, अर्थात वो अपनी कक्षा का मॉनिटर चुना गया। हिज एक्शन वाज ग्लोरीफाइड, अर्थात उसका कार्य गौरवपूर्ण था। इसका संयुक्त वाक्य होगा, he elected the monitor was that glory of his class, अर्थात वो मॉनिटर चुना गया जो अपनी कक्षा का गौरव था। Number five, केस इन ऑपोजिशन उदाहरण सुने। Pandit Nehru was the first prime minister of India अर्थात पंडित नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। He wrote Discovery of India उन्होंने डिस्कवरी ऑफ़ इंडिया लिखी थी। यहाँ ध्यान दें, पंडित नेहरू का दूसरा noun the first prime minister of India है, जो पंडित नेहरू के साथ समान रूप से अनुकरण होगा। अब केस इन ऑपोजिशन के अनुसार दोनों नाउन एक ही वाक्य में साथ साथ रखे जाएँगे, जैसे Pandit Nehru the first prime minister of India wrote Discovery of India. अर्थात पंडित नेहरू, जो कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, उन्होंने डिस्कवरी ऑफ़ इंडिया लिखी थी। इसी प्रकार अगला उदाहरण देखें। Indira Gandhi was shot dead, अर्थात इंदिरा गांधी को गोली मार दी गई थी। The news spread all over the country like wild fire, अर्थात समाचार जंगल में आग की तरह फैल गया। अब इनका संयुक्त वाक्य बनेगा the news that Indira Gandhi was shot dead spread all over the country like wild fire अर्थात समाचार कि इंदिरा गांधी को गोली मार दी गई, संपूर्ण देश में जंगल की आग की तरह फैल गया। नंबर टू, एडजेक्टिव क्लॉज। अब आइए इनके एडजेक्टिव क्लॉज के बारे में सीखते हैं। यहाँ ध्यान दें, एडजेक्टिव का अर्थ है किसी प्रोनाउन या नाउन के गुण, पहचान आदि को प्रकट करना। अतः जब कोई क्लॉज अपने दूसरे क्लॉज में आए, किसी नाउन या प्रोनाउन के गुण या पहचान को प्रकट करे, तो वह अवस्था एडजेक्टिव क्लॉज की होती है। किसी एडजेक्टिव क्लॉज को बनाने में डब्ल्यू एच फॉर्म के प्रश्नवाचक शब्द who, whose, why, whom, which, how, why तथा संयोजक दैट आदि का प्रयोग किया जाता है। अब उदाहरण सुने व समझें। I do not know the time, अर्थात मैं समय नहीं जानता हूँ। When did he return from Delhi? वह दिल्ली से कब लौटा? इनको संयुक्त वाक्य के रूप में बदलेंगे। I do not know the time when he return from Delhi, अर्थात मैं समय नहीं जानता हूँ वह दिल्ली से कब लौटा। जब दो नाउन किसी एक ही व्यक्ति की ओर संकेत करें तो वह स्थिति केस इन ऑपोजिशन की होगी। केस का अर्थ होगा स्थिति और ऑपोजिशन का अर्थ होता है साथ साथ। अब यहाँ ध्यान दें, पहली क्लॉज अर्थात उपवाक्य में नाउन द टाइम की विशेषता when did he return from Delhi clause से प्रकट होती है। अतः ये अवस्था एडजेक्टिव क्लॉज की है। इसी प्रकार दूसरा उदाहरण सुने। I do not know the reason, अर्थात मुझे कारण नहीं पता है।
Why did he fail अर्थात वह क्यों फेल हो गया? इन्हें संयुक्त करेंगे। I do not know the reason why he failed अर्थात मैं कारण नहीं जानता कि वो क्यों असफल हो गया। यहाँ द रीजन नाउन की विशेषता प्रकट की गई है। नोट, ये हमेशा ध्यान रखें, इनसे जुड़ने वाला प्रत्येक प्रश्नवाचक वाक्य डब्ल्यू एच फॉर्म के शब्द को कंजक्शन अर्थात समुच्चय बोधक शब्द में बदलता है और उनका प्रश्नवाचक रूप साधारण वाक्य की भांति परिवर्तित होता है, जो इनडायरेक्ट स्पीच के नियमों का अनुकरण है। उदाहरण सुने I have a book which my teacher reads daily अर्थात मेरे पास एक पुस्तक है जिसे मेरे अध्यापक प्रतिदिन पढ़ते हैं। यहाँ विच प्रश्नवाचक शब्द एक बुक की जानकारी देता है। अतः which my teacher reads daily adjective clause है। नंबर थ्री एडवर्ब क्लॉज ध्यान दें एडवर्ब क्लॉज किसी वाक्य में सब ऑर्डिनेट क्लॉज का ही एक भाग है, जो अपने प्रिंसिपल क्लॉज के verb की विशेषता को प्रकट करता है। ये अपने क्लॉज द्वारा कार्य करने के समय, स्थान, उद्देश्य, कारण, शर्त, परिणाम आदि और तुलनात्मक कार्य की सूचना देता है, जो निम्न बिंदुओं में समझा जा सकता है। Number one adverb clauses of time ये क्लॉज सब ऑर्डिनेटिंग कंजक्शन अर्थात आश्रित समुच्चय बोधक शब्दों की सहायता से बनता है, सहायता से बनता है, सहायता से बनता है। इनमें प्रमुख कंजक्शंस हैं। व्हेन अर्थात जब, व्हेनेवर अर्थात जब कभी अथवा जब भी, बिफोर अर्थात पहले ही, आफ्टर अर्थात के बाद, वाइल या एज लॉन्ग एज अर्थात जब तक, तब तक, सिंस अर्थात जब से, तब से या से, एज सून एज अर्थात ज्यों ही, त्यों ही, टिल अर्थात जब तक, तब तक, अनटिल अर्थात जब तक नहीं, तब तक आदि। अब ध्यान दें, इन सभी कंजक्शंस का विस्तृत अध्ययन कंजक्शन के अध्याय में कर सकते हैं, परंतु इतना अवश्य ध्यान रखें कि ये एडवर्ब ऑफ़ टाइम को व्यक्त करने के लिए यूज़ किए जाते हैं और एडवर्ब ऑफ़ क्लॉजेस का रूप प्राप्त कर सकते हैं। उदाहरण से समझें।
I had learned my lesson before the teacher came अर्थात अध्यापक के आने के पहले ही मैं अपना पाठ याद कर चुका था। यहाँ ध्यान दें, इस वाक्य में clause before the teacher came adverb clause का रूप है। नोट, यहाँ हम लोग ये अवश्य ध्यान रखेंगे कि अलग अलग साधारण वाक्यों को मिलाकर एक संयुक्त परंतु मिश्रित वाक्य बनाना है। अतः सर्वप्रथम अलग अलग वाक्यों का हिंदी अर्थ समझ लेते हैं। पुनः उपयुक्त कंजक्शन का प्रयोग करके उन्हें संयुक्त करते हैं। उदाहरण सुने एवं समझें। I have not been well अर्थात मैं ठीक नहीं हूँ। आई रिटर्न्ड फ्रॉम दिल्ली अर्थात मैं दिल्ली से लौटा था। यहाँ आप लोग इन दोनों वाक्यों को सुनें और समझें तो स्पष्ट है कि जब से वह अर्थात मैं दिल्ली से लौटा, तब से ठीक नहीं हूँ। इन्हें संयुक्त वाक्य का रूप देंगे। I have not been well since I returned from Delhi अर्थात जब से मैं दिल्ली से लौटा, तब से मैं ठीक नहीं हूँ। इसी प्रकार अगला उदाहरण सुने। ही एंटर्ड द रूम अर्थात उसने कमरे में प्रवेश किया। The clock had struck ten घड़ी दस बजा चुकी थी। इन वाक्यों को जोड़ने हेतु कंजक्शन व्हेन का प्रयोग किया जाता है। ये अवश्य ध्यान रखें, जब व्हेन से किसी क्लॉज को जोड़ते हैं और दिए हुए दो क्लॉजेस में से एक पास्ट इंडेफिनिट तथा दूसरा क्लॉज पास्ट परफेक्ट में हो तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस की क्लॉज को व्हेन के साथ रखते हैं। When he entered the room the clock had struck ten अर्थात जब उसने कमरे में प्रवेश किया तो घड़ी दस बजा चुकी थी। यह clause he entered the room past indefinite में है। अतः व्हेन इसी क्लॉज में लगाया गया है। Number two adverb clauses of place इसमें आने वाले सब ऑर्डिनेटिंग कंजक्शन स्थान की सूचना देते हैं। ये प्रमुख कंजक्शंस हैं वेयर व्हेनेवर अब उदाहरण सुनिए। You will find me wherever you go अर्थात जहाँ कहीं भी तुम जाओगे, वहीं मुझे पाओगे। अगला उदाहरण सुने। आई विल लिव अर्थात मैं भी रहूँगा। यू लिव अर्थात तुम रहते हो। ध्यान दें, जब दो क्लॉजेज जिनमें एक फ्यूचर टेंस में हो और एक प्रेजेंट टेंस में तो दोनों के संयुक्त होने पर प्रेजेंट टेंस की क्लॉज भी फ्यूचर टेंस के समान ही अपना हिंदी अर्थ देगा।
अब संयुक्त वाक्य सुने। I will live where you will live. पूर्व के क्लॉज में यू लिव था, जो प्रेजेंट टेंस में था, किंतु संयुक्त वाक्य में यह फ्यूचर टेंस का अर्थ दे रहा है। इसी प्रकार अब अन्य उदाहरण सुने। Pandit Nehru went many places, अर्थात पंडित नेहरू अनेक स्थानों पर गए। He was welcomed everywhere, अर्थात उनका हर जगह स्वागत हुआ। इनका संयुक्त वाक्य होगा Pandit Nehru was welcomed wherever he went, अर्थात पंडित नेहरू जहां भी गए वहां उनका स्वागत हुआ। Number three, adverb clauses of purpose. इस क्लॉज में किसी कार्य का उद्देश्य प्रकट होता है। इनमें आने वाले प्रमुख कंजक्शंस हैं so that, in order that और लेस्ट। यहां ध्यान दें, सो दैट और इन ऑर्डर दैट दोनों एक समान होते हैं, जिनका हिंदी अर्थ होता है ताकि, और लेस्ट का हिंदी अर्थ होता है कहीं ऐसा ना हो कि। ध्यान रखें कि सो दैट और इन ऑर्डर दैट से जुड़ने वाली क्लॉज में मे और माइट का प्रयोग किया जाता है। इन्हें निम्न नियमों से समझें। नंबर वन, सो दैट और इन ऑर्डर दैट से जुड़ने वाली पहली क्लॉज यदि प्रेजेंट टेंस में है तो इनके बाद आने वाली दूसरी क्लॉज में मे का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण सुने, we eat so that we may live, अर्थात हम लोग खाते हैं ताकि जीवित रह सकें। यहां पहली clause we eat present tense में है, अतः इनके बाद वाली क्लॉज में subject अर्थात कर्ता वी के बाद मे का प्रयोग हुआ है। इसी प्रकार दूसरा उदाहरण सुने, we work hard so that we may get good marks, अर्थात हम लोग कठिन मेहनत करते हैं ताकि हम लोग अच्छे अंक प्राप्त कर सकें। पुनः ध्यान दें। नंबर टू, जब पहली क्लॉज पास्ट टेंस में है तो सो दैट या इन ऑर्डर दैट के बाद आने वाली क्लॉज में माइट का प्रयोग किया जाएगा। उदाहरण सुने, I drew my sword so that I might defeat my enemy, अर्थात मैंने अपनी तलवार खींची ताकि मैं अपने दुश्मनों को पराजित कर सकूं। यहां इनकी पहली क्लॉज पास्ट टेंस में है, अतः इनके बाद आने वाली क्लॉज में माइट का प्रयोग किया गया है। अब ध्यान दें, लेस्ट से जुड़ने वाली क्लॉज में subject अर्थात कर्ता के साथ शुड का प्रयोग होता है। ये अवश्य ध्यान रखें कि लेस्ट स्वयं नेगेटिव सेंस देता है, अतः इसकी क्लॉज में किसी अतिरिक्त नेगेटिव वर्ड अर्थात नॉट, नेवर आदि का प्रयोग नहीं होता। उदाहरण सुने, do not sleep lest you should miss the train, अर्थात सो मत जाना, कहीं ऐसा ना हो कि ट्रेन छूट जाए।
यहाँ अगर यू शुड के बाद नॉट लगा दिया जाता तो वाक्य अशुद्ध होता। Number four, adverb clauses of reason. इनमें आने वाले क्लॉजेज अपने प्रिंसिपल क्लॉज के कारण को प्रकट करते हैं। इनके लिए सब ऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस हैं बिकॉज़, एज, सिंस। ये ध्यान रखें कि किसी उपवाक्य में कारण को व्यक्त करने हेतु बिकॉज़, एज और सिंस तीनों का समान हिंदी अर्थ होता है, जो है क्योंकि। जैसे I shall help you because I like you, अर्थात मैं तुम्हारी सहायता करूँगा क्योंकि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। अगला उदाहरण सुने। I did not buy that dress as it was too expensive, अर्थात मैंने वो ड्रेस नहीं खरीदी क्योंकि वो बहुत महँगी थी। अगला उदाहरण सुने। Since they did not call me, I shall have to call them. Note, conjunction के रूप में सिंस अर्थात क्योंकि या यद्यपि का हिंदी अर्थ देता है। इसे प्रायः वाक्य के आरंभ में यूज किया जाता है। Number five, adverb clauses of condition. इसमें आने वाली क्लॉज शर्त को प्रकट करती है, जिनके लिए सब ऑर्डिनेटिंग कंजक्शन में इफ, अनलेस और इन केस आते हैं। इफ का अर्थ है यदि या अगर या काश। अनलेस का अर्थ है यदि नहीं या अगर नहीं, तथा इन केस का अर्थ है ऐसा होने पर। अब ध्यान दें, कंजक्शन इफ सदैव पॉजिटिव सेंस देता है, जबकि अनलेस सदैव नेगेटिव सेंस देता है। ये ध्यान दें, इफ से जुड़ने वाली क्लॉज नेगेटिव व पॉजिटिव दोनों रूपों में हो सकती हैं। चूँकि उन्होंने मुझे कॉल नहीं किया, मैं उनको कॉल करूँगा। अनलेस से जुड़ने वाली क्लॉज केवल नेगेटिव सेंस ही देती है, क्योंकि अनलेस खुद एक नकारात्मक शब्द है। ये जिस वाक्य में हो उसमें कोई नकारात्मक भाव वाला शब्द नहीं लगाना चाहिए। उस क्लॉज में नॉट या नेवर का प्रयोग नहीं होता। अब उदाहरण सुने और समझें। If it rains I will stay at home, अर्थात यदि वर्षा होती है तो मैं घर पर ही रहूँगा। अगला उदाहरण सुने। If I were a king I would remove the poverty of this city, अर्थात यदि मैं राजा होता तो मैं इस शहर की दरिद्रता मिटा देता। जब कोई सेंटेंस अनलेस से बनाएँगे तो वाक्य बनेगा unless you work hard you will not pass, अर्थात यदि तुम कठिन मेहनत नहीं करोगे तो तुम पास नहीं होगे। यहाँ ध्यान दें, अनलेस जिस क्लॉज में लगा हो उसमें नेगेटिव वर्ड नहीं होता। अगला उदाहरण सुनें। Unless rain stops I will go to school.
अर्थात जब तक वर्षा नहीं रुकती, मैं विद्यालय नहीं जाऊँगा। इसी प्रकार इन केस से भी वाक्य बनेगा। In case it rains I will stay at home अर्थात वर्षा होने की स्थिति में मैं घर पर ही रहूँगा। नोट, ये अवश्य ध्यान रखें कि इस प्रकार के सेंटेंस में यदि पहली क्लॉज प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की है तो दूसरी क्लॉज फ्यूचर टेंस में होगी। Number six adverb clauses of result इस प्रकार के क्लॉज परिणाम की सूचना देते हैं। इनके लिए सब ऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस सो पहली क्लॉज में तथा दैट दूसरी क्लॉज के साथ रखा जाता है। जैसे he was so poor that he could not purchase a new blanket अर्थात वो इतना गरीब था कि वो नया कंबल नहीं खरीद सकता था। इसी प्रकार दूसरा उदाहरण सुने। So great a fire raged that all crops was burnt down अर्थात इतनी बड़ी आग उद्वेलित हुई कि संपूर्ण फ़सल जलकर खाक हो गई। अब ध्यान दें, सो के स्थान पर सच का भी प्रयोग किया जा सकता है। जैसे such a great fire raged that all crops was burnt down अर्थात ऐसी एक बड़ी आग उद्वेलित हुई कि संपूर्ण फ़सल जलकर खाक हो गई। अथवा he is such a good man that all respect him अर्थात वो एक ऐसा अच्छा आदमी है कि सभी उसका सम्मान करते हैं। Number seven adverb clauses of comparison ये तुलना प्रकट करने वाली क्लॉज होती है, जो देन एज एज और सो एज से प्रकट होती है। अब ध्यान दें दैट का प्रयोग किसी कॉम्परेटिव डिग्री से बने सेंटेंस के लिए किया जाता है, जैसे no one can run faster than Sonu अर्थात कोई भी सोनू की तुलना में तेज नहीं दौड़ सकता है। अब ध्यान दें एज एज और सो एज का प्रयोग पॉजिटिव डिग्री के लिए होता है, जहाँ एज एज का प्रयोग अफर्मेटिव सेंटेंस में तथा सो एज का प्रयोग नेगेटिव सेंटेंस में किया जाता है, जैसे some other leaders are as good as Mahatma Gandhi अर्थात कई दूसरे नेता उतने अच्छे हैं जितने कि महात्मा गांधी हैं। अब इसी वाक्य को नेगेटिव में बदलें तो एज एज के स्थान पर सो एज का प्रयोग होता है। उदाहरण no other leaders are so good as Mahatma Gandhi अर्थात कोई दूसरे नेता उतने अच्छे नहीं जितने कि महात्मा गांधी। इसी प्रकार दूसरा उदाहरण सुने he is not as clever as you think अर्थात वो उतना चतुर नहीं है जितना कि तुम सोचते हो।
Number eight, adverb clauses of concession. इसमें एक क्लॉज दूसरे क्लॉज का विरोधी गुण प्रकट करती है। इनके लिए सब ऑर्डिनेटिंग कंजक्शन दो, ऑल दो और इवन इफ का प्रयोग किया जाता है। दो अथवा ऑल दो दोनों समान सेंस में यूज किए जाते हैं, जिनका हिंदी अर्थ होता है यद्यपि। नोट, ये अवश्य ध्यान रखें कि दो अथवा ऑल दो जब अपने दूसरे क्लॉज के साथ येट कंजक्शन को रखता है तो वे कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन होते हैं और कंपाउंड सेंटेंस बनाते हैं, जबकि यदि बिना येट कंजक्शन के दो या ऑल दो का प्रयोग किया जाता है तो वे complex सेंटेंस बनाते हैं। अब उदाहरण सुने। Though he is poor he is honest, अर्थात यद्यपि वह गरीब है वह ईमानदार है। यहां दो के बाद की क्लॉज को एक सिंगल कॉमा से अलग कर दिया गया है। अब ये complex सेंटेंस है। पुनः उदाहरण सुने। Though the troops had marched all day, they fought bravely all night, अर्थात यद्यपि घुड़सवार सैनिकों ने पूरे दिन भ्रमण किया, वे लोग पूरी रात बहादुरी से लड़े। अब आइए इवन इफ के बारे में सीखते हैं। इवन इफ का हिंदी अर्थ है भले ही। इनके साथ भी अगली क्लॉज को येट से नहीं जोड़ते हैं, जैसे even if he read all night he failed, अर्थात भले ही वो सारी रात पढ़ता था फेल हो गया। अथवा even if it rains I shall come to meet you, अर्थात भले ही वर्षा हो मैं तुमसे मिलने आऊंगा। अगला उदाहरण सुने। I would not do it even if you paid me, अर्थात भले ही तुम मुझे भुगतान करो मैं उसे नहीं करूंगा। आइए सीखें क्लॉजेज अर्थात उपवाक्यों की पहचान करना। अब हम क्लॉज अर्थात उपवाक्यों की पहचान करना सीखेंगे। जब किसी वाक्य को देखें तो ये अवश्य जानने का प्रयास करें कि ये वाक्य कितने क्लॉज अर्थात उपवाक्यों से मिलकर बना हुआ है। इससे सही वाक्य की जानकारी हो सकेगी और उसे किसी अन्य वाक्य में स्थानांतरित करने पर रूपांतरण भी आसान हो जाएगा। आइए सर्वप्रथम क्लॉज के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। यद्यपि क्लॉज पर अनेक चर्चाएं पिछले अध्यायों में हो चुकी हैं, फिर भी यहां इस पर विचार आवश्यक है। क्लॉज अर्थात उपवाक्य किन्हीं शब्दों का समूह होता है जिसमें एक ही कर्ता और एक ही मुख्य क्रिया होती है। ये किसी वाक्य का भाग बनता है और एक वाक्य भी हो सकता है, जैसे the disciplinarians always manage their time.
यहां ध्यान दें, द डिसिप्लिनेरियंस वाक्य का कर्ता है और इसकी क्रिया मैनेज है। ये सभी शब्द समूह मिलकर जब अपना पूर्ण अर्थ दे रहे हैं तो ये एक वाक्य भी है। परंतु जब ये शब्द समूह सिर्फ वाक्य का हिस्सा बने तो वे क्लॉज होते हैं। परंतु ये अवश्य ध्यान रखें कि किसी वाक्य में एक से अधिक कर्ता व मुख्य क्रिया हो सकते हैं, परंतु क्लॉज में एक ही कर्ता व मुख्य क्रिया होती है। अब पुनः सुनें, the disciplinarians always maintain their time, therefore they always succeed. अर्थात अनुशासित लोग हमेशा अपने समय को संतुलित रखते हैं, इसलिए वे लोग हमेशा सफल होते हैं। अब ध्यान दें, ये दो क्लॉज मिलकर एक पूर्ण वाक्य बनाते हैं, जिसमें पहली क्लॉज का subject अर्थात कर्ता द डिसिप्लिनेरियंस है तथा दूसरे क्लॉज का कर्ता दे है, जिनकी मुख्य क्रियाएं अलग-अलग हैं। इन दोनों क्लॉज को संयुक्त करने हेतु देयरफॉर कंजक्शन का प्रयोग किया गया। अब ये ध्यान दें कि दोनों क्लॉज एक दूसरे के अभाव में अपना स्वतंत्र अर्थ दे सकते हैं या कोई किसी पर आश्रित है। यदि कोई किसी पर आश्रित है तो वो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस का रूप है और यदि एक दूसरे से स्वतंत्र हैं तो कंपाउंड सेंटेंस का रूप है। अब वाक्य पर ध्यान दें। प्रथम भाग है the disciplinarians always manage their time, अर्थात अनुशासित लोग हमेशा अपना समय संतुलित रखते हैं। दूसरा भाग दे ऑलवेज सक्सीड, अर्थात वे लोग अर्थात अनुशासित लोग हमेशा सफल होते हैं। यहां दोनों क्लॉज एक दूसरे से स्वतंत्र हैं, क्योंकि दोनों में से किसी भी एक वाक्य को अकेला बोलने पर भी अर्थ अपूर्ण नहीं लगेगा। अतः ये अवस्था कंपाउंड सेंटेंस की है, क्योंकि बाद वाली क्लॉज पहले वाली क्लॉज पर निर्भर नहीं है। अतः ये कोऑर्डिनेटिंग क्लॉज का रूप है। अब इसी वाक्य का दूसरा रूप हो सकता है, the disciplinarians always manage their time so that they may succeed, अर्थात अनुशासित लोग हमेशा अपने समय को संतुलित रखते हैं ताकि वे लोग सफल हो सकें। अब यहां क्लॉज को अलग-अलग करें। प्रथम clause the disciplinarians always maintain their time, अर्थात अनुशासित लोग हमेशा अपने समय को संतुलित रखते हैं। द्वितीय क्लॉज दे अर्थात द डिसिप्लिनेरियंस मे सक्सीड, अर्थात वे लोग यानी अनुशासित लोग सफल हो सकें।
यहाँ ध्यान दें तो अंतिम क्लॉज का अर्थ स्पष्ट नहीं होता जब तक पहली क्लॉज को इनके साथ नहीं रखा जाता है, अर्थात इनकी कहीं ना कहीं अपने पहले क्लॉज पर निर्भरता है। ये निर्भरता की स्थिति सब ऑर्डिनेटिंग क्लॉज की है और ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जब प्रिंसिपल क्लॉज अर्थात प्रधान उपवाक्य अपने साथ किसी सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज अर्थात आश्रित उपवाक्य को रखते हैं तो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनता है। परंतु जब किसी कोऑर्डिनेटिंग क्लॉज अर्थात स्वतंत्र उपवाक्य को रखते हैं तो उन्हें संयुक्त करने वाले वाक्य कंपाउंड सेंटेंस कहलाते हैं। अब ध्यान दें, इन्हीं वाक्यों को एक दूसरे में बदलने का कार्य करना है, जो रूपांतरण अर्थात synthesis के नाम से जाना जाता है। synthesis किसी सिंपल सेंटेंस को कॉम्प्लेक्स या कंपाउंड में बदलने या किसी कंपाउंड या कॉम्प्लेक्स सेंटेंस को सिंपल में बदलने की प्रणाली या तरीका होता है। ये ध्यान रखें कि किसी वाक्य को किसी भी वाक्य में बदला जाए तो भी उनके वास्तविक सेंस अर्थात भाव पर कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। अब ध्यान दें, हम सभी को पहले वाक्य पहचानना है कि दिया वाक्य क्या है। पुनः उसमें क्लॉज की पहचान करनी है, तत्पश्चात उन्हें किसी अन्य वाक्य में परिवर्तित करना है। इसके लिए कुछ बातें ध्यान रखें। नंबर वन, सर्वप्रथम आए हुए वाक्य का हिंदी अर्थ समझें। नंबर टू, उस वाक्य की पहचान करें कि वो सिंपल सेंटेंस है या कॉम्प्लेक्स है या कंपाउंड सेंटेंस है। कंपाउंड। नंबर थ्री, पुनः उसमें क्लॉज के अनुसार निर्णय करें कि इनका परिवर्तन किस प्रकार करना है। परिवर्तन करने वाले वाक्य को प्रश्न के रूप में आपको दिया गया होगा। अब उदाहरण देखें। Whenever he heard the question, he answered correctly. अर्थात वो जब किसी प्रश्न को सुनता था वो सही सही उत्तर देता था। इसमें he answered correctly प्रधान उपवाक्य है, जबकि whenever he heard the question कार्य के समय को व्यक्त करने वाला एडवर्ब ऑफ टाइम होता है। अतः इनकी क्लॉज एडवर्ब क्लॉज होगी। ये एक सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन का भाग है, अतः वाक्य कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। चूँकि दूसरा वाक्य पहले पर आश्रित है, हम आसानी से समझ सकते हैं कि वाक्य whenever he heard the question subordinating clause है। इसे दूसरे ढंग से समझते हैं। He answered correctly अर्थात वो सही सही उत्तर देता था या दे दिया।
इसका अर्थ स्पष्ट है, जबकि whenever he heard the question अर्थात जब भी वो प्रश्न सुनता था का भाव स्पष्ट नहीं होता, तब तक जब तक कि इसके साथ ही आंसर्ड करेक्टली उपवाक्य को ना जोड़ा जाए। अतः whenever he heard the question उपवाक्य आश्रित उपवाक्य है, क्योंकि इसका अर्थ बिना अन्य वाक्य की सहायता के अधूरा है। अब चूँकि प्रिंसिपल क्लॉज और सब ऑर्डिनेटिंग क्लॉज के मिलन से बनने वाला वाक्य कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होता है, अतः whenever he heard the question he answered correctly complex sentence है। अब मान लें इसे सिंपल सेंटेंस में बदलना है तो क्या करेंगे? ध्यान दें, सिंपल सेंटेंस बनाने के सभी नियमों पर गौर करना होगा और तब स्पष्ट होगा कि कौन सा नियम इस पर लागू होगा। चूँकि इस शर्त के अनुकूल कार्य करना है कि वाक्य बदले परंतु अर्थ ना बदले, हम ध्यान देंगे कि वाक्य में दोनों कार्य एक ही समय या काल में हुए हैं। कर्ता ने प्रश्न को सुना और उत्तर दे दिया। अतः सिंपल सेंटेंस में बदलने हेतु प्रेजेंट पार्टिसिपल का प्रयोग करें तो वाक्य पूर्णतया उपयुक्त होगा। जैसे hearing the question he answered correctly अर्थात प्रश्न सुनते ही उसने सही सही उत्तर दे दिया। नोट, सिंपल सेंटेंस बदलने हेतु प्रेजेंट पार्टिसिपल के अतिरिक्त अन्य नियम नहीं लगाने होते, क्योंकि समय का स्पष्ट बोध अन्य से नहीं हो सकता है। अब इसे कंपाउंड सेंटेंस के रूप में परिवर्तित करते हैं। याद रखें कि वाक्य में एक घटना के बाद पुनः दूसरी घटना घटित हो रही है। अतः ये कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन में अर्थात स्वतंत्र उपवाक्य के लिए ऐसे समुच्चय बोधक शब्द का प्रयोग होगा जो निरंतर चलते हुए घटनाक्रम को व्यक्त करता है, जैसे he heard the question and answered it correctly अर्थात उसने प्रश्न सुना और उसका सही सही उत्तर दिया। अब इसी प्रकार हम लोग कोई दूसरा वाक्य लेते हैं और पुनः उसे किसी भिन्न रूप में बदलते हैं, जैसे he went to Agra to study अर्थात वो आगरा अध्ययन करने के लिए गया। यहाँ इस वाक्य में एक के बाद एक कार्य जारी हैं। इसे कंपाउंड सेंटेंस में बदलते हैं तो वाक्य होगा he went to Agra and studied there अर्थात वो आगरा गया और वहाँ अध्ययन किया। इसी प्रकार अब इसे कॉम्प्लेक्स सेंटेंस के रूप में बदलेंगे तो वाक्य होगा he went to Agra where he studied अर्थात वो आगरा गया जहाँ उसने पढ़ाई की। ध्यान दें, इसमें where he studied adjective clause है, जो सब ऑर्डिनेटिंग क्लॉज का एक भाग है। इसी प्रकार अन्य उदाहरण सुने। He took his gun and started firing अर्थात उसने अपनी बंदूक उठाई और फायरिंग आरंभ कर दी।
ध्यान दें, ये कंपाउंड सेंटेंस है, इसे कॉम्प्लेक्स और सिंपल सेंटेंस के रूप में बदलना है। अब यदि इसे कॉम्प्लेक्स सेंटेंस के रूप में बदलें तो तय करें कि कौन सा नियम इस पर लागू होगा। इसको कॉम्प्लेक्स में बदलने हेतु नाउन क्लॉज में ऑब्जेक्ट टू अ प्रीपोजिशन नियम लागू होगा। He took his gun with which he started firing, अर्थात उसने अपनी बंदूक ली जिससे उसने फायरिंग करनी शुरू कर दी। इसी प्रकार अब इसे सिंपल सेंटेंस के रूप में बदलेंगे। इसे प्रेजेंट पार्टिसिपल या यूजिंग प्रीपोजिशन बिफोर नाउन और जीरन का प्रयोग करके बदल सकते हैं। प्रेजेंट पार्टिसिपल से बदलें तो नया वाक्य होगा taking his gun he started firing, अर्थात अपनी बंदूक लेते ही उसने फायरिंग शुरू कर दी। प्रीपोजिशन बिफोर नाउन या जीरण के नियम, जिसे पहले समझाया जा चुका है, का प्रयोग करें तो वाक्य होगा he started firing with his gun, अर्थात उसने अपनी बंदूक से फायरिंग आरंभ कर दी। अगला उदाहरण सुनें। Though he is intelligent he is not proudy, अर्थात यद्यपि वो बुद्धिमान है, वो घमंडी नहीं है। ध्यान दें कि ये वाक्य कॉम्प्लेक्स सेंटेंस के रूप में है। इसे जब कंपाउंड सेंटेंस के रूप में बदलेंगे तो वो अपने अंतिम क्लॉज अर्थात उपवाक्य को येट से जोड़ेंगे। अब कंपाउंड सेंटेंस बनेगा though he is intelligent yet he is not proudy, अर्थात यद्यपि वो बुद्धिमान है फिर भी उसे घमंड नहीं है। इसे कंपाउंड सेंटेंस के दूसरे रूप में भी बना सकते हैं। He is intelligent but he is not proudy, अर्थात वो बुद्धिमान है लेकिन वो घमंडी नहीं है। अब इसे सिंपल सेंटेंस में बदलेंगे। Having been intelligent he is not proudy, अर्थात बुद्धिमान होकर भी वो घमंडी नहीं है। इस प्रकार किसी भी वाक्य को लेकर उसे हम लोग एक दूसरे वाक्य में बदल सकते हैं, परंतु ध्यान रखें कि सभी सेंटेंसेस के नियमों को भली भांति समझ लें।